दोस्तों ये है OnePlus Bullet Wireless Z Base Edition and ये है Realme के तरब से recently launched वा Realme Buds Wireless 2 इन दोनों का ही प्राइस लगबाद 2,000 रुपया के आसपास है और ये OnePlus वाला अब तक का मेरा सबसे फेवरेट नेक बैंड हुआ करता था मैं हर किसी को एही वाला सजेस्ट करता था बढ़ रिसेन लांच वाइस नेक बैंड में बहुत सारा नया फीचर दिया गया और बहुत एक तगड़ा कॉंपरिशन बन गया है इन दोनों नेक बैंड के बारे में तो चलिए one by one इन सभी topics का बारे में बताएंगे आपको की इन मेंसे सबसे बेस्ट कौन सा है तो यह है हमारा दोनेक बैंड अगर सबसे पहली बात करो दोनों के design and build quality के बारे में तो यहाँ पर design and build quality में जज्यादा कूछ difference देखने को नहीं मिलता है लगबग आपको सेम तरह का ही quality मिल जाता है उपर के साइट में जो rubber का quality है वो आपको silicon का मिल जाता है काफी soft हैं बहुत ही easily आप कहीं पर भी pocket में भरके carry कर सकते हैं but OnePlus का जो silicon का quality है वो मुझे बहुत जाँ soft लगा आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो पहली जब आया था तो कुछ इस तरह का safe में था but इसको बहुत दिन से मैं use कर रहा हूँ लगभग 8-9 महीने से जादा time से तो इसका जो safe है वो Nick के हिसाब से थोड़ा सा band हो गया आप यहाँ पर देख सकते है और Nicholas के end position का अगर आप देखेंगे तो इसका जो दोनों का ही quality है वो आपको exactly same जैसे है मिल जाता है दोनों में है आपको plastic का build quality मिलता है और यहाँ पर अगर आप left side में देखेंगे तो left side में आपको realme का सिर्फ realme का logo मिल जाता है बट OnePlus में सारा जो buttons है जो LED indicator है जो charging port है वो आपको left side में ही मिल जाता है और realme में आपको ये सारा चीज़ आपको left side में मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हैं साथ में आपको extra एक ANC button भी मिलता है इसके लब आप OnePlus में आपको सिर्फ OnePlus का logo मिलता है right side में और यहाँ पर आपको कोई भी buttons बगरा देखने को नहीं मिलता है और अगर बात करूँ wear के quality के बारे में तो wear का जो ठीकने से बो आपको लगभग same जैसा ही मिल जाता है बट OnePlus में आपको हलका सा एक texture देखने को मिलता है जो कि Realme में आपको कोई भी texture नहीं मिलता है बट दोनों का ही जो quality है बो आपको काफी अच्छा मिल जाता है यहाँ आपको wear में कोई भी problem नहीं होगा बट यहाँ पर बात करो wear के support के बारे में तो OnePlus में आपको यहाँ पर उपर के side में भी आपको एक rubber का हलका सा यहाँ पर support देखने को मिल जाता है जो कि आपको Realme के इस neckband में देखने को नहीं मिलता है हलाकि air plug के तरफ में support आपको दोनों ही neckband में देखने को मिल जाता है और अगर बात कर Tool Air Plug के बारे में तो दोनों ही आपको यहां पर आप स्मार्ट एर प्लक देखने को मिल जाता है मतलब कि जब भी आप दोनों एरा प्लक को अलग करेंगे तो यह switch on हो जाता है आपको अलग से कोई यह पावर आउन या off करने का ज़रूरत यहां पर नहीं होता ह और एर प्लक का जो design है वो आपको काफी comfortable मिल जाता है, दोनों ही 45 degree angle में tilt है, तो आपके कान में fitting में कोई भी problem नहीं होगा, काफी easy या बहुत लंबे समझ तक use कर पाएंगे, मुझे fitting में as such कोई भी problem नहीं हुआ, इसको मैं बहुत लंबे समझ से use कर हूँ, और जो air tip का quality है व आपको दोनों का ही काफी similar सा मिल जाता है, बट Realme का एक advantage है कि यहाँ पर आपको एक extra button दिया गए, जिसके साथ आप ANC को on-off कर सकते हैं, आप game mode को on-off कर सकते हैं, आप दूसरे device में भी बहुत easily switch कर सकते हैं, तो इसलिए मैं हलका सा आगे रखूंगा Realme के इस earphone को, और यह तो चले बात करते हैं, दोनों के battery and music playback time के बारे में, तो यहाँ पर दोनों ही neckband में आपको fast charging का support मिल जाता है, और बात करो battery backup के बारे में, तो यहाँ पर मैं OnePlus के बारे में बात करो तो यह claim करता है 17 घंटे का battery backup, और इसको मैं बहुत दिन से use करो, तो मुझे करीब 14-15 घंट आप यह easily provide कर देता है, मैं इसको अगर एक बार चार्ज करता हो, तो मुझे 3-4 दिन बाद फिर से charge करना पड़ता है, और अगर बात करो realme के बारे में, तो realme claim करता है 22 घंटे का battery backup, बाट यहाँ पर बहुत सारा दिक्कत है, क्योंकि यहाँ पर आपको LDAC का support मिल जाता है, अगर आप LDAC mode को on करके use करते हैं, तो company का ही दाबा है कि 11 घंटे का battery backup मिलता है, और यह actually 11 घंटा भी नहीं मिलता है, अगर आप 70-80% volume में सुनता है, तो करीब 9 घंटे के आसपास मुझे मिला है, जितना मैंने इसको use किया है, और अगर आप LDAC mode को off करके use करते हैं, तो आपके बहुत ही बड़ा issues है, company claim कर रहा है 22 घंट और हमें actually मिल रहा है 11 घंटा, तो पता नहीं मतलब ऐसा real me ने क्यों किया है, कि इतना कम battery backup हमें देखने को मिल रहा है actual usage में, अगर बात करूँ charging time के बार में, तो charging time मुझे काफी आचा लगा, दस वट के charger से अगर आप इस किसका weight है 29 घंट, यह दोनों ही बहुत light weight है, तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, दुछले बात करते हैं इन दोनों निक्पेंड की call quality के बारे में, तो चले मैं आपको टेस्ट करके देखा, तो आप खुद से judge कर पाएंगे कि किसका call quality ज्यादा बेटर है, तो अभी मैंने दूसरे mobile पे call कर दिया है, तो आप और भी आच्छे से समझ पाएंगे, तो यहाँ पर मैंने फैन को भी फूल कर दे है, तो आप समझ सकते हैं, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर noise cancellation मिल रहा है, तो अगर actual sound दिखा हूँ, तो कुछ इस तरह का आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, किस तरह का noise को यह cancel कर रहा है, और अभी आप यह जो मेरी आवाज को सुन रहा है, यह record है, वान प्लास पुलेट वर्लेशी बेस एडिसन की इस माइक से, तो आप समझ सकते हैं, किस तरह को यहाँ पर sound quality मिल जाता और मैं फिर से यहाँ पर fan को on करके आप लोगों को दिखाता हूँ, तो यहाँ पर मैंने fan को full कर दिया है, तो आप समझ सकते हैं, कि आपको noise कैंसल हो रहा है, यहाँ पर नहीं नहीं सुना है, जब मैं edit करूंगा, तो यहाँ पर नीचे में लिग दोंगा, कि किस का मूँ से ज़्यादा बेटर लगा, तो वह आप वहाँ से पढ़ लिजेका, आपको किस का बेटर लग रहा है, वह आपको किसे रोट कमेंट करके बताना मैं सुन जिए हैं, और अगर बात करूंग करूं के बारा में तो दोनों में ही आपको Bluetooth version 5.0 का support देखने को मिल जाता है, और दो connectivity में मुझे यहाँ पे दोनों में ही कोई भी सिखायत नहीं है, बहुत ही अच्छा connectivity दोनों का ही देखने को मिल जाता है, और इन दोनों ही neckband को अगर आप running या फिर जीम परपस में यूज़ करना चाहते हैं, तो आप बिलकुल यूज़ कर सकते हैं, इसमें आपको IP55 का rating मल मिलता है, तो हलका फोल का water and sweat सा आपको कोई भी चीनता करने के बात यहाँ पर नहीं है, और अगर बात करो इन दोनों एयरफोन के extra कुछ features के बार में, तो OnePlus में आपको कोई भी extra features देखने को नहीं मिलता है, सब आपको normal features से देखने को मिल जाता है, बट Realme Birds OLS 2 के snakeband में आप कोई active noise cancellation का support मिल जाता है, 25 dB तक sound को यह reduce कर सकता है, मतलब कि जब यह आप इस एयरफोन को कान में पहनेंगे, और उसके बात अगर आपके सामने कोई fan चल रहा है, या फिर AC से आवाज आ रहा है, या फिर कोई भी constant सा आवाज आ रहा है, उसको यह बहुत हद तक reduce कर देता है आपको पता नहीं चल रहा है, कि आपके सामने ही कोई fan चल रहा है, या फिर AC चल रहा है, बठा कोई इंसान अगर आपके सामने बगबग कर रहा है, तो उसको यह 100% चुप तो नहीं करा सकता, थोड़ा सा कम जरूर करा देगा, और इस ANC mode का आप बहुत ही easily on कर सकता है, यह इसी तरह का सेम क्वालिटी का आवाज आप एयरफोन को लगा के सुनेंगे, तो यह features मुझे काफी अच्छा लगा, और काफी helpful भी लगा, और हम लोग के ममी बबा जब भी हम लोग कान में लगा के उनका voice नहीं सुन पाते हैं, तो जो चिलात हैं ना हम लोग के उपर के कान में घुसा के रख दो, तो उस चीज़ से आप छुटकारा पा सकते हैं इस transparent mode के जरिए, और एक बहुत ही important चीज़ की इस earphone में आपको realme link आपको support देखने को मिल जाता है, आप वहाँ से जाके सारा चीज़ कस्टमाइज कर सकते हैं, कि इस button को कैसे आप use करेंगे, इन सारे buttons को कैसे use करेंगे, क्या press करने से क्या हो सकते है, sound quality को आप वहाँ से जाके change कर सकते हैं, game mode को on कर सकते हैं, और साथ में अगर इसमें कोई problem आता है, तो firmware update भी वहाँ पे आपको मिल सकता है, ताकि वो problem solve किया जा सकता है, और यह जो चीज़ realme ने किया है, link app के साथ इसको connect कर होंगा, और मुझे लगता है कि हर company को इस चीज़ को follow करना चाहिए, OnePlus bullet Z wireless base edition आपको तीन अलग-अलग color option मिलता है, यह जो मेरे पास है, यह है reverb red color का, और realme buds wireless 2 आपको दो अलग-अलग color option मिलता है, यह है मेरे पास gray color का, इसके लिए आपको एक black color and yellow color के combination मिलता है, तो सभी earphone का base bank link में आपको निचे description में provide कर दोंगा, आप पहुंस आपके checkout कर सकते हैं, अभी किस price में यह available है, तो चलिए फाइनली बात करते हैं, इन दोनों neckband के sound quality के बार में, जिसके लिए आप इतना देर से wait करें, OnePlus bullet Z wireless base edition के इस neckband में आपको 9.2 mm का dynamic driver देखने को मिलता है, जबकि आपको 13.6 mm का base boost driver देखने को मिलता है, तो यहाँ पर जो driver size आपको आपको काफी बड़ा देखने को मिल जाता है, बट हर वक्त ऐसा नहीं होता कि 48 megapixel वाला camera ही आपको सबसे best quality picture प्रोवाइड करें, 12 megapixel camera भी कभी-कभी उससे यदा better निकल जाता है, तो चलिए इस विशे मे detail में बात करेंगे आगे जाके वीडियो में, बट उससे पहले loudness को test कर लेते हैं कि कौन सबसे यदा loud है, तो अगर बात करो इन दोनों neckband के sound quality के बार में, तो दोनों ही neckband के sound quality है, वो आपको बहुत ज़्यदा जबर्दस देखने को मिल जाता है, आप इन में से किसी के साथ भी जा सकते हैं, आपको कोई भी problem नहीं होगा, बट अगर बात करो differences के बारे में, तो Realme Buds Wireless 2 में आपको यहाँ पर तीन अलग-अलग mode मिल जाता है, Realme Link App के अंदर, तो वहाँ पर जो भी modes पसंद है, उसके हिसाब से आप इस earphone को use कर सकते हैं, बट जो main मुझे dynamic mode है, वो ही काफी अच्छा देखने को मिल जाता है, बट वही पर बात करो OnePlus के इस earphone के बारे में, तो इसमें आपको कोई भी app support नहीं मिलता है, तो आप इसको customize नहीं कर सकते हैं, वैस तो इसका नाम है base edition, बट इसमें आपको base उतना punchy नहीं मिलता है, आपको deep base तरह का मिलता है, बट इ loudness है, वो भी आपको definitely इसमें ज़्यादा देखने को मिलता है, यहाँ पर actually यह depend करते हैं, आपके उपर किस तरह का गाना सुनने ज़्यादा पसंद करते हैं, अगर आप base लाबार हैं, आप hip hop type का गाना सुनना पसंद करते हैं, तो definitely मैं suggest करूँगा, कि आप realme, birds, wireless 2 के साथ चाहिए, आपको काफी जवर्दस यहाँ पर experience देखने को मिल जाएगा, और वही पर आपको romantic type का, sad type का, origin thing type का गाना सुनना ज़्यादा पसंद है, तो मैं definitely suggest करूँगा, कि आप oneplus, bullet, wireless, base edition के साथ जा सकते हैं, हाँ loudness आपको हलका सा कम मिलता है, अगर आप compare करेंगे इसके स सकते हैं, तो हरबत सिर्फ driver या फिर megapixel ही important नहीं होता है, जो optimization है, उसके उपर depend करता है कि sound quality या फिर picture quality कैसा निकल के आता है, और अगर आप YouTube में वीडियो देखते हैं, आप movies देखते हैं, तो यहाँ पर आपको दोनों ही earphone में आपको कोई भी audio video, synchronizing में issues देखने को नहीं म बाला है, अगर आप gaming के लिए इन दोनों में से किसी भी एक earphone को लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं कहा दूँ कि OnePlus की इस earphone में आपको अलग से कोई भी gaming mode नहीं मिलता है, जिसको आप on कर सकते हैं, बट OnePlus की mobile पर आपको fanatic mode मिलता है, अगर आप उसको use करते हैं, तो आपको इस दोनों ही earphone में मैं आपको BGMI टेस्ट करके दिखाता हूं, तो यहाँ पर आपने देखा कि OnePlus की earphone में आपको हलका सा latency देखने को मिल जाते हैं, अगर आप एक casual camera है, तो आप definitely इसके साथ खेल सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, और इसका जो loudness से वो हलका सा कम है, अगर आप compare करेंगे इसके साथ, तो इसलिए आपको थोड़ा सा enemy का sound है, वो कम देखने को मिलता है, बट इसका जो quality है, वो मुझे बहुत अच्छा लगा, जो latency है, वो मुझे ना के बराबर देखने को मिला, तो definitely मैं साज़ेश करूँगा, अगर आप gaming के लिए एक ear iPhone खरिदना चाहते हैं, तो आप Realme Buds 2 के साथ बिलकुल जा सकते हैं, बहुत ही तगर आपको यहाँ पर performance देखने को मिल जाएगा, और हाँ इन दोनों ही earphone में आप एक साथ में multiple device के साथ connect नहीं रह सकते है, बट हाँ Realme Buds 2 का एक advantage है कि इसका जो ANZ बटन है, उसका अगर 5-6 second के अंदर यह switch हो जाता है, जो कि आप OnePlus के इस earphone में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको कोई भी quick switch बटन देखने को नहीं मिलता है, आप device में जाके वहाँ पर इसका जो नाम है, वहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे, तो उसके बाद ही यह connect होता है, तो यह च तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 4-500 रुपय के प्राइस गैपिंग बन जाता है, बट रियल्मी के इस earphone में आपको बहुत सारा features देखने को मिल जाता है, जो ANC यहाँ पर दिया गया, वो normally इस price segment में आपको देखने को नहीं मिलता है, और साथ में जो transparent mode है, वो भी मुझे बहुत सा practical लगा, और इसका sound quality भी काफी आचा है, और साथ में जो LDAC का support यहाँ पर मिल रहा है, वो आपको normally इस price range में देखने को नहीं मिलता है, और यहाँ पर आपको जो gaming mode मिलता है, वो भी काफी जबर्दस देखने को मिल जाता है, तो इसमें आपको बहुत सारा features मिल जाता है, सौफरल definitely मैं कहूंगा कि यह सबसे based आपको option मिल जाता है, बठा साथ में अगर आप trouble type का गणा सुनना पसंद करते है, premium looks आप चाहते है, क्योंकि इसका जो color combination है, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, compare to इसका, और जो battery backup है वो भी आपको काफी decent सा यहाँ मिल जाता है, तो definitely आप इसको purchase कर सकते हैं, अगर आपका budget 2000 रुपया के अंदर है, sale के time पे इसका जो price रहता है, 1800 रुपया वो definitely एक value for money है, and अगर future sale में इसका price 2300 के जगा पी 2000 रुपया होता है, तो मैं definitely select करूँगा कि इसको देखने का जरुद नहीं है, आप Realme Buds Wireless 2 को ही सकते हैं, तो I hope कि वीडियो आप लोग के लिए काफी helpful हुआ होगा, अगर अगर आप लोग के लिए तो वीडियो को like करने के साथ सा चैनल को subscribe करना भी मत भूलेगा, मैं आप लोग के लिए ऐसे ही detailed informative वीडियो लेके आता रहता हूँ, and अगर अभी भी आपके मन में कोई तो आप कमेंट्स में पूछना मत भूलेगा, मैं आपके कमेंट्स का reply जरूर करूँगा, तो चली मिलता है नेक्स वीडियो में तक तक के लिए goodbye, thank you so much वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद